हलो बच्चो तो इस वीडियो में हम देखेंगे एक बहुती important topic जो कि हमारा होता है indicators यह class 10th में boards में कई बार पूछा जाता है indicators क्या होते हैं या किन types के indicators होते हैं और इनकी smell जो है वो किस तरीके से different mediums में change होती है तो इस सभी के बारे में देखेंगे इसके सारे questions को हम इसमें solve करेंगे तो सबसे पहले है indicators These are the substances which change their color, smell in different types of substances यानि कि indicators हम उनको बोलते हैं यानि ऐसे substances को indicators बोलेंगे जिनका या तो color change हो जाता है या smell change हो जाती है different mediums में तो सबसे पहले है हमारा types of indicators तो कित्रे type के indicators हमें mainly होते हैं हमारे पास में three types के indicators होते हैं first है हमारा natural indicator second है हमारा synthetic indicator और third है हमारा olfactory indicators सबसे पहले हमारा natural indicators तो natural indicators क्या होते हैं यह हमारे nature में पाए जाते हैं यानि कि हमें natural form में मिलते हैं जैसे कि plants के थुरू इनको extract दिया जाता है इनको हम बहुते है natural indicators इनके examples है first है हमारा litmus तो litmus क्या है? एक natural indicator का type है second है हमारा red cabbage leaves extract जो हमारी cabbage होती है उसकी जो red leaves होती है उनको भी हम natural indicators की तरह यूज़ करते हैं next है हमारा flower of hydrangea plant hydrangea plant को भी हम natural indicators की तरह यूज़ होता है next है हमारा turmeric यानि की healthy हल्दी भी हमारा किस तरीके से यूज़ होता है indicator की तरह यूज़ होता है तो इसका second type है जो की होता है synthetic indicators these are the chemical substances ये क्या होते है कुछ chemicals होते है इनको हम बहुते है synthetic indicators तो इनके example देख लेते हैं हमारा first है हमारा methyl orange और second है हमारा phenophylline phenophylline क्या होता है यह chemical substance होता है और इसी तरीके से methyl orange भी यह chemical substance होता है तो इसी दिए इनको क्या बोलते हैं synthetic indicators बोलते हैं next है मारा olfactory indicators तो olfactory indicators के नहीं बोलते हैं these substances have different order in acids and bases देखिए इनका क्या होगा जो खुश्वू होगी वो different mediums में बदल जागी तो ऐसे को बोलते हैं olfactory indicators इनके example देख लेते हैं first है मारा onion यानि प्याज second है मारा vanilla essence vanilla क्या होता है हम जो ice cream खाते हैं उसमें एक essence होता है यानि एक खुश्वू type होती है उसको बोलते हैं vanilla essence next है मारा clove oil यानि long cut tail तो इन सब को हम विस्तार से पढ़ते हैं उसको यदि हम acidic solution के साथ में रखेंगे तो हमारा जो color होगा वो color हो जाएगा हमारा red कैसा color हो जाएगा red color यानि कि acidic solution में litmus का color होगा वो red होगा और basic solution में litmus का color blue हो जाएगा second है हमारा cabbage leaf extract तो ये क्या होगी acidic solution में red रहेगी और basic solution में हो जाएगी green flower of hydrangea तो यह क्या होता है हमारा यह जो acidic solution में blue color देगा और basic solution में हमको pink color देगा next है हमारा healthy यानि turmeric जो acidic solution में healthy में कोई change नहीं आएगा यानि यह yellow color ही रहेगा कैसा रहेगा yellow color रहेगा और red में और basic solution में क्या देगा यह red color देगा देखिए आपने क्या है आप जब school जाते हैं तो school में क्या होता कि शफेश शर्ट पे कई बार क्या होता सबजी लग जाती है और जब आप उसको घरा करके धोते हैं तो वो क्या हो जाता है red spot में change हो जाती है तो हमारा जो साबन होता है वो किस प्रकार का होता है basic solution होता है तो यहाँ पे जो रंग हो जाएगा उसका वो red हो जाएगा तो next देखते हैं हम synthetic indicators के बारे में तो synthetic indicator क्या होते हैं यानि कुछ chemicals होते हैं यह तो phenophylline क्या होता है phenophylline जो होगा वो acidic medium है यानि aesthetic solution में हमें रंग देगा colorless यानि वो colorless रहेगा और basic solution में कैसा हो जाएगा pink देखे यहाँ पे हमने phenophylline लिया है यहाँ पे यह है और यानि कि यह basic solution में है तो यह अभी pink color का हमें दिखाई दे रहा है जब यह acidic solution में तो यह क्या हो जाएगा हमारा colorless हो जाएगा यानि water जैसा हमको देखने को मिलेगा next है हमारा methyl orange, acidic solution में methyl orange द्रंग देगा हमें red color और basic solution में हमें देगा ये yellow color तो synthetic indicator यहां complete होते हैं, next हम देखते हैं all factory indicator तो all factory indicators सबसे पहला मारा onion है तो देखिए all factory indicators देखिए हमेशा आप देखिए इन में क्या करेंगे, acidic solution में ये same smell रहेगी और basic solution में क्या करेंगी, इनकी smell चली जाएगी जैसे onion है, यानि प्याज है, प्याज को जदी हम acidic solution के साथ रखेंगे तो इसकी smell retain रहेगी, यानि जो smell है वो नहीं जाएगी यानि जो smell थी वही बनी रहेगी, लेकिन basic solution में क्या होगा इसकी smell चली जाएगी Second है मारा vanilla essence, vanilla essence के साथ में भी यह होगा जो smell है, वो retain रहेगी और basic solution में इसकी smell चली जाएगी तो इसको हम आसानी से याद कर सकते हैं बेसिक solution में तीनों की जो smell है वो चली जाती है और acidic solution में नहीं जाती है तो यहाँ पे दोस्तों हमारे olfactory indicators यानि तीनों type के indicators भी complete हो जाते हैं तो thank you for watching this video मिलते हैं अगले videos में